Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे Facebook Page को भी फॉलो करें। Facebook Page का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
छह राज्यों से गुजरेगा 1350 किलोमीटर लंबा ये expressway महज सात माह में हो जाएगा तैयार। मध्य प्रदेश वासियों के लिए साल का नवंबर माह नई सौगात लेकर आएगा। तब तक देश के सबसे लंबे expressway का मध्य प्रदेश का हिस्सा बनकर तैयार हो जाएगा। ये expressway प्रदेश को एक दो नहीं बल्कि पूरे पांच प्रदेशों से जोड़ेगा। इसका काम बहुत तेजी से चल रहा है और नवंबर 2022 तक इसके पूरे हो जाने की उम्मीद जताई जा रही है। दो किलोमीटर का हिस्सा मध्य प्रदेश के तीन जिलों रतलाम, झाबुआ और मंदसौर से गुजर रहा है। देश का सबसे लंबे expressway Delhi Mumbai expressway, Delhi Mumbai expressway MP के तीन जिलों से गुजर रहा है। व्यावसायिक परीक्षा मंडल का नाम बदलकर कर्मचारी चयन बोर्ड करेगी मध्य प्रदेश सरकार। सरकारी नौकरी और मेडिकल कॉलेजेस की प्रवेश परीक्षाओं में गड़बड़ियों के लिए बदनाम व्यावसायिक परीक्षा मंडल का नाम सरकार बदलेगी। ये जल्द ही कर्मचारी चयन बोर्ड के नाम से जाना जाएगा। इसका प्रस्ताव सामान्य प्रशासन विभाग ने तैयार कर लिया है, जिसे कैबिनेट के समक्ष अंतिम निर्णय के लिए रखा जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान व्यावसायिक परीक्षा मंडल का नाम बदलने की घोषणा काफी पहले कर चुके हैं। सरकारी नौकरियों में भर्ती और मेडिकल कॉलेज की भर्ती में गड़बड़ी उजागर होने के बाद व्यावसायिक परीक्षा मंडल की जगह पत्राचार में Professional Examination Board नाम का उपयोग किया जाने लगा था, लेकिन शासन के कार्य आवंटन नियम में व्यावसायिक परीक्षा मंडल मध्य प्रदेश ही दर्ज है। प्रदेश से जल्द हटाया जा सकता है Night curfew. कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर के कम होते पॉजिटिव मरीजों की संख्या को देखते हुए अब जल्द ही प्रदेश में जारी Night curfew भी हटाया जा सकता है। चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने ये अंदेशा जताया। मंत्री सारंग की माने तो पिछले 24 घंटे में प्रदेश में सत्तर हजार टेस्ट में 1300 नए मामले सामने आए। वैक्सीनेशन के कारण तीसरी लहर का ज्यादा असर नहीं हुआ। मध्य प्रदेश में वैक्सीनेशन में भी की गई सख्ती का नतीजा है कि जिस तीसरी लहर का असर बेहद खतरनाक बताया जा रहा था, उसका असर मध्य प्रदेश में कम नजर आया। अब रोजाना कोरोना मरीजों की घट रही संख्या के बाद प्रदेश सरकार प्रदेश में रात 11 बजे से सुबह 5 बजे तक लागू Night curfew को हटा सकती है। Indore में गीले कचरे से होगा ईंधन प्रोडक्शन। एशिया में सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट Indore में स्थापित। Indore में Dev Guradia trenching ground state bio CNG plant का शिलान्यास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 19 फरवरी को किया जाएगा। बता दें कि यह कार्यक्रम वर्चुअल माध्यम से होगा। Indore के ट्रेंचिंग ग्राउंड में स्थापित बायो सीएनजी प्लांट सीएनजी का उत्पादन करने जा रहा है, जिसमें छियानवे प्रतिशत शुद्ध अवस्था में मीथेन गैस होती है। Indore में स्थापित ये प्लांट पर्यावरण संरक्षण में बहुत बड़ा योगदान देगा। बता दें कि बायो सीएनजी का उत्पादन करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला 550 मीट्रिक टन जैविक कचरा भारत के एक लाख तीस हजार मीट्रिक टन उत्सर्जन को नियंत्रित करने में योगदान देगा।
मध्य प्रदेश में शराबबंदी को लेकर भाजपा बयानों तक सीमित, उमा भारती के बाद प्रज्ञा सिंह का समर्थन। मध्य प्रदेश में शराबबंदी को लेकर जहां सरकार के विशेष प्रयास नजर नहीं आ रहे, वहीं भाजपा नेता बयानों तक सिमट कर रह गए। पहले पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती ने शराबबंदी पर अभियान का ऐलान किया और आज तक वे उसे अमली जामा नहीं दे पाई, तो अब भोपाल सांसद प्रज्ञा सिंह ठाकुर शराबबंदी के पक्ष में उतर आई है। वे इसे विष मानती हैं, लेकिन शराबबंदी के लिए क्या होना चाहिए इसकी प्लानिंग उनके पास भी नहीं है। मध्य प्रदेश के 20 से ज्यादा नगरीय निकायों को कार्बन क्रेडिट का फायदा दिलवाएगी स्मार्ट सिटी कंपनी। Indore के smart city company carbon credit का फायदा प्रदेश के अन्य नगरीय निकायों को दिलवाने की तैयारी में है। इसके लिए अभी तक स्मार्ट सिटी कंपनी का प्रदेश के 20 से अधिक नगरीय निकायों के साथ अनुबंध भी हो चुका है। इसके अलावा देश के करीब 5 नगरीय निकायों के साथ भी अनुबंध किया गया। Indore स्मार्ट सिटी कंपनी दूसरे नगरीय निकायों को एग्रीगेटर बिजनेस मॉडल के तहत कार्बन क्रेडिट का लाभ दिलवाने की कवायद में है। ऐसे में नगरीय निकायों को कार्बन क्रेडिट से जो आय होगी उसकी 50% राशि स्मार्ट सिटी कंपनी को मिलेगी। Smart city development limited company ने एग्रीगेटर बिजनेस मॉडल के लिए E K I energy services limited के साथ अनुबंध किया है। मस्जिद से अजान की आवाज आई तो हम लाउड स्पीकर बजाएंगे। रतलाम में पुराना वीडियो फिर हुआ वायरल, एसपी ने की अपील। मध्य प्रदेश के रतलाम में एक बार फिर से सांप्रदायिक तनाव को हवा देने वाला वीडियो सामने आया। वीडियो के सामने आने के बाद प्रशासन की नींद उड़ गई। वायरल वीडियो में मस्जिद से होने वाली नमाज की आवाज कम नहीं होने पर इसके सामने एक युवक लाउड स्पीकर लगाने की बात कह रहा है। रतलाम के एसपी अभिषेक तिवारी ने वीडियो को पुराना बताते हुए लोगों से इसे शेयर न करने की अपील की। फिलहाल इस मामले में किसी पर कोई कार्रवाई नहीं की गई है। एसजीएस आईटीएस Indore हर वर्ष 5 स्टार्टअप को दिलाएगा फंडिंग। शहर का श्री गोविंद राम सेकसरिया प्रौद्योगिकी एवं विज्ञान संस्थान ने विद्यार्थियों को व्यवसाय शुरू करने के लिए प्रेरित करना शुरू किया है। इसके तहत जो विद्यार्थी कंपनीज की ओर से मिलने वाली नौकरी के ऑफर को छोड़ देते हैं और खुद का व्यवसाय शुरू करने की इच्छा रखते हैं, उन्हें कॉलेज फंडिंग दिलाने में मदद करेगा। संस्थान हर वर्ष 5 विद्यार्थियों को चुनेगा जिनका व्यवसाय करने का आइडिया अच्छा होगा। उनके लिए निवेशकों से कॉलेज बात करेगा और फंडिंग दिलाएगा। इसमें कॉलेज से पास आउट हो चुके उन पूर्व विद्यार्थियों से भी मदद ली जाएगी जो नामी कंपनीज में अच्छे पदों पर बैठे हुए हैं। बिना अनुमति स्लोगन और बैनर पोस्टर दिखे तो लगेगा जुर्माना। शहर को स्वच्छ और सुंदर बनाए रखने की कवायद तेज कर दी गई। इसी कड़ी में नगर निगम ने शहर की दीवारों पर बिना अनुमति स्लोगन लिखने, पोस्टर चिपकाने या बैनर पोस्टर लगाने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने का निर्णय लिया। निगम आयुक्त आशीष वशिष्ठ ने निर्देश जारी करते हुए कहा कि दीवारों पर बिना अनुमति विज्ञापन लिखना, बैनर पोस्टर लगाने वालों के खिलाफ संपत्ति विरूपण के तहत कार्रवाई कर जुर्माना वसूला जाएगा। शासन के द्वारा जारी दिशा निर्देशों का पालन कराने निगमायुक्त ने संबंधित अधिकारियों को आदेश जारी कर निर्देशित किया कि संपूर्ण नगर निगम क्षेत्र में विभिन्न अवसरों और त्योहारों की शुभकामनाएं, जन्मदिन, जलसा, जुलूस, प्रदर्शन, रैलियों के आयोजन आदि के लिए विभिन्न व्यक्तियों, राजनैतिक दलों और संस्थाओं द्वारा सार्वजनिक संपत्ति और स्ट्रीट लाइट के विद्युत पोल, शासकीय भवनों, संपत्तियों आदि में मध्य प्रदेश संपत्ति विरूपण निवारण अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के नियम तीन का उल्लंघन करते हुए बैनर, पोस्टर, बोर्ड और पर्चे आदि विज्ञापन बिना किसी अनुमति के लगा दिए जाते हैं, उनके विरुद्ध कार्रवाई सुनिश्चित करें। उम्मीदवारों के लिए बड़ी खबर, इस तरह तैयार होगी मेरिट लिस्ट, इन श्रेणी को मिलेगा लाभ। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा मेरिट सूची दोबारा से तैयार की जाएगी। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने परीक्षा के आंसर की जारी करने के साथ ही उम्मीदवारों के लिए सूचना जारी कर दी, जिसके बाद अब संशोधित नियमों के तहत ही मेरिट सूची तैयार की जाएगी। पीसीसी चीफ कमलनाथ ने मांगा जिला अध्यक्षों से इस्तीफा, ये है कारण। प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में जिला अध्यक्षों की बैठक में प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ गुस्से में नजर आए। उन्होंने साफ शब्दों में जिला अध्यक्षों से कह दिया कि वे 25 फरवरी तक सभी मंडलम और सेक्टर का गठन कर दें, नहीं तो 26 फरवरी को अपना इस्तीफा भेज दें। बैठक में राष्ट्रीय महासचिव एवं प्रदेश के प्रभारी मुकुल वासनिक और संगठन चुनाव के पर्यवेक्षक रामचंद्र खुटिया भी मौजूद थे। बैठक में पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह और पूर्व प्रदेश अध्यक्ष अरुण यादव को भी बुलाया गया था, लेकिन दोनों नेताओं ने बैठक से दूरी बनाए रखी। सभी जिला अध्यक्षों और कार्यकर्ताओं को ऑनलाइन सदस्य बनाने के लिए तरीके भी बताए। सरकारी जमीन सुरक्षित करने में तत्परता दिखा रहा गुना जिला प्रशासन। गुरुवार को सरकारी जमीन सुरक्षित करने में तत्परता दिखाते हुए गुना जिला प्रशासन ने शहर के पौष इलाके में करीब साढ़े सात सौ करोड़ को मुक्त करवाया। बता दें, जमीन सरकारी भूमि को अतिक्रमण मुक्त कराने के दौरान गुना जिला प्रदेश भर में अव्वल आया। अपनी साख बरकरार रखते हुए गुना कलेक्टर फ्रैंक नोबल ए और उनके अधीनस्थ महकमे के द्वारा लगातार कार्रवाई की जा रही है। गुना के सबसे पौष क्षेत्रों में शामिल रेलवे स्टेशन मार्ग पर साढ़े करोड़ की बेशकीमती जमीन को अतिक्रमण मुक्त कराया गया। ये कार्रवाई गुना नगर के तहसीलदार सिद्धार्थ भूषण शर्मा की मौजूदगी में हुई। कोरोना संक्रमण के तहत एसडीएम और तहसीलदार की ग्रेडिंग को लगा ब्रेक खुला। कोरोना संक्रमण के चलते एसडीएम और तहसीलदार के परफॉर्मेंस की मासिक ग्रेडिंग पर भी ब्रेक लग गया था। दूसरी लहर के बाद से इनकी ग्रेडिंग जारी नहीं हुई। इसके माध्यम से पता चलता था कि किस अधिकारी ने अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन कैसे किया। जिला प्रशासन अब फिर से इनकी परफॉर्मेंस के आधार पर रिपोर्ट जारी करेगा। अधिकारियों के ग्रेडिंग सिस्टम से यह स्पष्ट हो जाता था कि पेंडिंग मामले की स्थिति क्या है। इसमें विभिन्न श्रेणियों के आधार पर एसडीएम और तहसीलदारों को अंक मिलते थे, जिनमें कार्यालय की स्वच्छता को भी शामिल किया जाता है। फिर करवट लेगा मध्य प्रदेश का मौसम, आज कई जिलों में हो सकती है हल्की बारिश। मध्य प्रदेश में तापमान में हल्की गिरावट रही। हवा का रुख उत्तरी और उत्तर पूर्वी होने से वातावरण में कुछ ठंडक बढ़ी। एक दो दिनों में मौसम फिर करवट लेगा। आज कई जिलों में बारिश की भी संभावना जताई गई। प्रदेश में न्यूनतम तापमान 10 डिग्री के आसपास बना हुआ है। बीते 24 घंटे में नौगांव सबसे ठंडा रहा।
एमपी बोर्ड बारहवीं के अंग्रेजी का पेपर हुआ लीक। मध्य प्रदेश में एमपी बोर्ड बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएं गुरुवार से शुरू हो गईं, जबकि दसवीं की बोर्ड परीक्षाएं आज से शुरू होंगी। परीक्षा में नकल रोकने के लिए प्रशासन हर संभव प्रयास के दावे कर रहा है, लेकिन इस बीच मुरैना में सोशल मीडिया पर अंग्रेजी का पेपर वायरल होने का मामला सामने आया। रिपोर्ट के अनुसार पेपर लीक होने से पहले ही वायरल हो गया। हालांकि जांच के बाद बारहवीं के अंग्रेजी का वायरल पेपर फर्जी निकला, मतलब अंग्रेजी का पेपर लीक नहीं हुआ। बता दें कि मध्य प्रदेश बोर्ड की परीक्षा के लिए करीब 12 लाख छात्रों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। मध्य प्रदेश कांग्रेस के संगठन चुनाव का कार्यक्रम घोषित, 20 अगस्त तक पीसीसी को नया अध्यक्ष मिलेगा। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के संगठन चुनाव के पहले मध्य प्रदेश कांग्रेस के लिए चुनाव होने वाले हैं। पीसीसी के संगठन चुनाव कराने के लिए एआईसीसी से भेजे गए provincial returning officer Ramchandra Khuntia ने चुनाव कार्यक्रम घोषित कर दिया, जिसके मुताबिक प्रदेश कांग्रेस का नया अध्यक्ष 20 अगस्त के पहले तय हो जाएगा। पीआरओ खुंटिया ने चुनाव कार्यक्रम घोषित करते हुए बताया कि 21 अगस्त से 20 सितंबर के बीच अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष का चुनाव होना है। इसके पहले राज्यों के जिला और प्रदेश इकाइयों के चुनाव की प्रक्रिया पूरी होनी है। जियो का दिल खुश करने वाला ऑफर, एक ही दिन में खर्च कर सकते हैं 25 जीबी डेटा, देखे बिना लिमिट वाले प्लान की डिटेल्स। रिलायंस जियो अपने यूजर्स को एक जबरदस्त प्लान दे रहा है जो यूजर्स के बेहद काम का साबित हो सकता है। इस प्लान में यूजर्स को 25 जीबी डेटा दिया जा रहा है और वो भी बिना किसी लिमिट के। इसे आप अपनी मर्जी के मुताबिक इस्तेमाल कर सकते हैं। ये फ्रीडम प्लान है, इसकी कीमत तीन सौ रुपये से भी कम है। इसमें आपको डेटा के अलावा और भी कई बेनिफिट्स मिलेंगे। इसकी कीमत दो सौ छियानवे रुपये है। इसमें यूजर्स को पच्चीस जीबी डेटा दिया जा रहा है बिना किसी लिमिट के। इस प्लान की वैधता तीस दिन की है। आप तीस दिनों के अंदर पच्चीस जीबी डेटा कभी भी खर्च कर सकते हैं। कर्मचारियों को जल्द मिलेगी बड़ी सौगात, ओवर टाइम के लिए मिलेगा अतिरिक्त वेतन, वेतन बोनस पर जाने नई अपडेट। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो अप्रैल 2022 से देश भर में न्यू वेज कोड लागू किया जा सकता है। नए वेज कोड के लागू होते ही एक तरफ जहां टेक होम सैलरी में कमी आएगी, वहीं लोगों के पीएफ में वृद्धि देखी जाएगी। इसके साथ ही ऐसे कर्मचारियों के लिए एक और अच्छी खबर है जिन्हें ओवर टाइम में काम करने के बाद इनकम के रूप में कुछ भी नहीं मिलता। रिपोर्ट्स के अनुसार न्यू वेतन संहिता के तहत एक नया श्रम कानून लागू किया जा सकता है जो आपके वेतन ढांचे में बदलाव का कारण बन सकता है। फिलहाल सरकार काम के घंटे, ओवर टाइम, ब्रेक टाइम जैसी चीजों को लेकर वेज कोड में बदलाव कर रही है। पहले न्यू वेज कोड एक अप्रैल 2021 से लागू होने की संभावना थी, पर इसे जुलाई 2021 तक के लिए टाल दिया गया था। यूक्रेन में फंसे छात्रों को फ्री टिकट देकर वापस लाने की उठी मांग, ज्योतिरादित्य सिंधिया ने दिया जवाब। जैसे जैसे यूक्रेन और रूस के बीच तनाव बढ़ता जा रहा है, वहां फंसे भारतीय छात्रों के परिवार के लोगों की चिंताएं बढ़ती जा रही हैं। इंटरनेट और टेलीफोन सेवाएं बंद होने से वहां के हालातों का मौजूदा हाल पता न चलने से परिजन खासे परेशान हैं। इसी कड़ी में यूक्रेन में फंसे भारतीय स्टूडेंट्स को वापस लाने के लिए मध्य प्रदेश से राज्यसभा सांसद विवेक तन्खा ने सरकार से मांग की कि छात्रों के लिए फ्री में एयर टिकट की व्यवस्था कर उन्हें जल्द से जल्द भारत वापस लाया जाए।
एसबीआई ने डिपॉजिटर्स को दिया तोहफा, बढ़ गई आरडी की ब्याज दरें। देश के सबसे बड़े बैंक भारतीय स्टेट बैंक ने रिकरिंग डिपॉजिट की ब्याज दरों में बदलाव किया। रिकरिंग डिपॉजिट की दरें 15 फरवरी से प्रभावी हैं। इसका फायदा उन ग्राहकों को मिलेगा जिन्होंने रिकरिंग डिपॉजिट करा रखी है। आपको बता दें कि आप सिर्फ सौ रुपए की न्यूनतम जमा राशि के साथ एसबीआई के रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट खोल सकते हैं। यह अकाउंट बारह महीने से लेकर दस साल तक की अवधि के लिए खोला जा सकता है। फिक्स्ड डिपॉजिट की तरह रिकरिंग डिपॉजिट में भी वरिष्ठ नागरिकों को सभी अवधियों में अतिरिक्त ब्याज की पेशकश की जाती है। एक साल से लेकर दो साल से कम की अवधि के लिए रिकरिंग डिपॉजिट पर ब्याज दर पांच दशमलव एक फीसदी दी जाएगी। मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी कोरोना संक्रमित। मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी कोरोना संक्रमित हो गए। उन्होंने खुद ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी। स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी से पहले मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी कोरोना पॉजिटिव होकर स्वास्थ्य लाभ ले रहे हैं। स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने ट्वीट में लिखा कि मैंने अपना कोविड नाइन्टीन टेस्ट कराया जिसमें मैं पॉजिटिव आया। कोविड नाइन्टीन के गाइडलाइन का पालन करते हुए मैंने स्वयं को आइसोलेट कर लिया है। मुझे कोविड नाइन्टीन के सामान्य लक्षण हैं। सीएम शिवराज ने किसानों के खाते में ट्रांसफर की 202 करोड़ से अधिक की राशि। मध्य प्रदेश के एक लाख से अधिक किसानों को सीएम शिवराज ने कल गुरुवार 17 फरवरी को बड़ा तोहफा दिया। सीएम शिवराज ने अपने निवास पर सिंगल क्लिक से तेईस जिलों के एक लाख छियालीस हजार किसानों के बैंक खातों में दो सौ दो दशमलव नौ शून्य करोड़ रुपए की राशि ट्रांसफर की। ये राशि उन किसानों के खातों में भेजी गई जिन किसानों की फसलें पिछले दिनों ओलावृष्टि और अतिवृष्टि में खराब हो गई थीं। राशि वितरण कार्यक्रम के दौरान किसानों को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि ओलावृष्टि और असमय बारिश से फसलों को नुकसान हुआ था। तभी मैंने आप सभी किसान भाई बहनों से कहा था कि परेशान मत होना, आंखों में आंसू मत लाना, मैं हमेशा की तरह आपके हर सुख दुख की घड़ी में आपके साथ हूं, पूरी तरह से आपको राहत दूंगा। भोपाल के स्टेट हैंगर की तरह Indore के पुराने एयरपोर्ट पर बनेगा वीआईपी लाउंज। Indore के देवी अहिल्याबाई एयरपोर्ट पर भोपाल की तरह वीआईपी मूवमेंट के लिए वीआईपी लाउंज तैयार किया जाएगा। इसके लिए नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने अनुमति दी। सांसद शंकर लालवानी ने 10 फरवरी को इसके लिए केंद्रीय मंत्री सिंधिया को पत्र लिखा था और मात्र सात दिन में इस पर निर्णय भी हो गया। पत्र में उन्होंने लिखा था कि Indore एयरपोर्ट पर वीआईपी मूवमेंट के दौरान यात्रियों को भी परेशानी होती है। अगर वीआईपी मूवमेंट के लिए पुराने एयरपोर्ट टर्मिनल में वीआईपी लाउंज बना दिया जाए तो वहां से ही वीआईपी आ जा सकेंगे और लॉन्च में बैठे ही बैठक या स्वागत सत्कार हो सकेगा। भारत वर्सेस वेस्टइंडीज के बीच दूसरा टी ट्वेंटी मैच आज। भारत और वेस्टइंडीज के बीच आज शुक्रवार यानी 18 फरवरी को थ्री टी ट्वेंटी मैचेस की सीरीज का दूसरा मैच कोलकाता के ईडन गार्डन्स में खेला जाएगा। रोहित शर्मा की अगुवाई में भारतीय टीम तीन मैच की सीरीज अपने नाम करने के इरादे से उतरेगी। साथ ही उम्मीद होगी कि स्टार बल्लेबाज विराट कोहली फॉर्म हासिल करने में सफल रहेंगे। वेस्टइंडीज की टीम दौरे पर अब तक उम्मीद के मुताबिक प्रदर्शन नहीं कर पाई और तीन वनडे व पहली टी ट्वेंटी में भारत को जीत दर्ज करने के लिए अधिक मशक्कत नहीं करनी पड़ी।
देश में कोरोना के तीस हजार सात सौ सत्तावन नए मामले आए सामने। देश में कोरोना वायरस महामारी के मामलों में कमी के बीच 24 घंटे में 12 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में कोरोना से कोई मौत नहीं हुई। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना के तीस हजार सात सौ सत्तावन नए मामले सामने आए। संक्रमितों की संख्या चार करोड़ सत्ताईस लाख चौवन हजार तीन सौ पंद्रह हो गई है।
तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।